हेलो फ्रेंड मैराकिस रोसन लर्न टेक टू टेक चरनल से आज जो मैं वीडियो लाया हूँ उसमें मैं पताने जा रहा हूँ कि क्या बीटेक स्टूडेंट एमसीय कर सकते हैं क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे पॉस्चेंस आ रहे हैं All Over India से बच्चे पूछ रहे हैं कि सर मैंने बीटेक कर रखा है तो क्या हम एमसीय कर सकते हैं क्योंकि जैसा आपको पता है कि एमसीय का जिस तरह से क्रेट चल रहा है All Over India और जिस तरह से एमसीय के बच्चे सक्सेस्फुल हो रहे हैं और अच्छे अच्छे कंपणी में प्लेस्ट हो रहे हैं और बहुत ही अपना करियर को आगे ग्रो कर पा रहे हैं इसको देखते हुए कई बीटेक ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो की एमसीय करने के इच्चुक है पर उनको कही न कहीं ऐसा लगता है कि क्या बीटेकर एमसीय को सेम है या बीटेक के बाद एमसीय किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है यह बहुत सारे questions जो है बच्चों के मन में है पर उसको आज मैं clear करना चाहता हूँ तो चलिए इसको start करने से पहले जिस मैं आपसे request करना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe ने करका तो subscribe कर ले आप अगल में जो बैसे जरू क्लिक करें तो चलिए start करते हैं मैं यह बता दू कि अगर आप बीटेक कर रहे हैं या बीटेक कर चुके हैं तो आप MCA बिलकुल कर सकते हैं पर यहां पर मैं कुछ अपना personal advice दूँगा जैसे अगर आपने बीटेक कुछ private college से कर रहा है और बहुत ही renowned college से आपने नहीं किया है और उसके बदले में आपको placement नहीं मिल रहा है और अगर आप MCA में admission लेना चाते हैं तो आप NIMSET, BHEU, ZENU जैसे premium institutes की तयारी कर सकते हैं और एक मौका आपको फिर से मिल सकता है कि आप इस तरह के renowned institute में आप पढ़ सके या engineering college में पढ़ सके जैसे आप इच्छा थी आपको BTEK करना था NIT से पर किसी कारण से आप BTEK नहीं कर पाए NIT से आप कहीं normal जगा से BTEK कर रहे हैं private college से BTEK कर रहे हैं और अभी भी आपको इच्छा है कि NIT जैसे college से मैं पढ़ूं और MCE करूं तो definitely आपको करना चाहिए और आपको जाना चाहिए पर अगेन मैं बता दूँ उसके लिए आप इंट्रांस क्रेक करके तभी आप जो है NIT में जाएं, JNU में जाएं, BHU में जाएं पर मैं इसके लिए कताई advice नहीं करूंगा कि आपने BTEK जो है private college से किया है और फिर उसके बाद आप सोच रहे हों कि मैं MCA भी इसी तरह के college स करूं, तो ये मैं advice नहीं दूँगा, हाँ अगर कोई बहुत अच्छा private college है और वहाँ आपको MCA के लिए chance मिल रहा है तो आप जा सकते हैं, कर सकते हैं, जहां कर आपको बिल्कुल confidence हो कि यहां से तो मुझे placement मिल ही जाएगा, और BTEK वाले को MCA करने से फाइदा ये होता है, BTEK में क्या होते हैं, कि बहुत सारे physics, chemistry में, तारिश तक बहुत सारे सब्जेक्स पढ़ लेते हैं, और बहुत सारे engineering के भी subject पढ़ लेते हैं, तो कहीं न कहीं हो सकता है, कि आपने maturity आपके अंदर नहीं आई हो, और आप बहुत ज़्यादा focus जो है, computer के subject में नहीं कर पाए हो, चाए civil हो, चाए electronic हो, चाए electrical हो, पर अभी भी आपके मन में इच्चा है कि आपको software engineer बनना है, या आपको computer engineer बनना है, तो उसके लिए definitely आप चाहते हैं, और अच्छे college से, government college से, NIT से, JNU से, BHU से, इस तरह के premium institute से, अगर आप MCA करना चाहते हैं, तो definitely यह आपका जो decision है वो अच्छा होगा, पर अगर आपने BTEC किया है, और BTEC के बाद अगर आपको job मिल रहा है, अच्छी company में आप जापा रहे हैं, तो मेरा advice है कि आप company में जाए, job करें, क्योंकि जब आप company में चले जाते हैं, और वहां BTEC और MCA के बच्चों में कोई ऐसा differentiation नहीं होता है, या again, वही मेरा advice है, कि अगर आपको BTEC आपने normal college से किया है, private college से किया है, पर आपको MCA, NIT या अच्छे government college से करना है, government universities से करना है, तो आप definitely source सकते हैं MCA करने के लिए, तो इसी condition पे आप BTEC वाले student MCA में जा सकते हैं, तो चलिए प्रेंट, ये मैं confusion के लिए आपको कर रहा है, तो 100% आप MCA कर सकते हैं, क्योंकि MCA के eligibility criteria में BTEC भी आता है, तो चलिए प्रेंट, आपको अच्छा लगाँगा, तो लाइक करें, share करें, comment करें, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्स्राइब नहीं कर रहा है, तो सब्स्राइब कर लिए, और पगल में जो बैल